JavaScript में एक इनबिल्ट math लाइब्रेरी है, उसको अगर आप यूज़ कर पाते हैं तो काफ़ी सारे टास्क आप मैथ्स के खुद ही कर पाएंगे। तो इसको जानते हैं हम इन फंक्शंस में। तो सबसे पहले हम math लिखते हैं, math में एम कैपिटल है, फिर डॉट कोई भी फंक्शन हम यूज़ कर सकते हैं जो अवेलेबल है। तो ABS absolute value के लिए फंक्शन है, वो आपको एब्सोल्यूट वैल्यू रिटर्न करके देगा, तो माइनस भी कोई चीज़ होगी तो उसको पॉजिटिव कर देगा। ऐसे ही मैथ डॉट राउंड है, राउंड आपका मैथमेटिकल चीज़ को राउंड कर देगा। तो जैसे आप जानते हो कि पॉइंट फाइव से ऊपर की चीज़ों को वो नेक्स्ट इंटीजर पे ले जाएगा और उस तरह से तो टू पॉइंट सिक्स सिक्स को थ्री कर देगा। ऐसे ही math.floor है, फ्लोर फंक्शन अगर आप जानते हो तो वो आपको जस्ट उससे नीचे वाला इंटीजर देता है, तो ये आपको थ्री रिटर्न करेगा। ऐसे सीलिंग फंक्शन है, सील, और उसमें आपको वो जस्ट उससे ऊपर वाला यानी फोर रिटर्न करके देगा। ऐसे ही मैथ डॉट पावर फंक्शन है, तो पी ओ डब्ल्यू में वो पावर रेज कर देगा, जैसे कि टू रेज थ्री यानी टू को थ्री टाइम्स आप मल्टीप्लाई करते हो तो वो आपको एट रिटर्न कर देगा। और कुछ फंक्शन है जैसे कि स्क्वायर रूट, जैसे फोर का स्क्वायर रूट वो आपको टू देगा रिटर्न में। ऐसे ही मैक्स फंक्शन है, मैक्स फंक्शन आपको एक लिस्ट है जिसमें आप कॉमा सेपरेटेड लिस्ट बनाई है, उसमें सबसे मैक्स जो क्वांटिटी है वो रिटर्न आपको कर देगा। तो जैसे इसमें हंड्रेड है तो वो आपको रिटर्न करेगा। ऐसे ही मैक्स की तरह मिन है, वो आपको मिनिमम जैसे जीरो है वो रिटर्न करेगा। एक और इंटरेस्टिंग फंक्शन है जो सबसे ज़्यादा मे बी आपको यूजफुल होगा, वो है math.random. तो ये आपको जीरो से लेके वन तक एक नंबर रिटर्न करता है। तो जैसे अभी ये कोई नंबर इसने रिटर्न किया है तो इसकी रेंज होती है जीरो से वन, जिसमें वन एक्सक्लूडेड है यानी वन कभी नहीं आएगा, बट जीरो से लेके कोई भी चीज़ आ सकती है। तो अगर आपको कोई रैंडम नंबर और चाहिए जनरेट करना है तो आप इसी डेसिमल से किसी चीज़ को मल्टीप्लाई करके वो रैंडम नंबर ला सकते हो, क्योंकि इसकी रेंज काफ़ी लिमिटेड है। पर ये एक तरह की रैंडमनेस देता है, तो अगर आपको ओटीपी या कोई की चीज़ बनानी है तो आप इससे बना सकते हो। तो एक नंबर मैं क्रिएट करता हूँ, जैसे नंबर है ट्वेंटी पॉइंट फाइव और इस पे मैं मैथ डॉट राउंड फंक्शन लगाता हूँ। तो राउंड फंक्शन चीज़ों को राउंड कर देता है नियरेस्ट इंटीजर की तरफ। तो जैसे मैथ डॉट राउंड नंबर आपने किया, इसको हम कंसोल लॉग में प्रिंट करके देखेंगे तो आप देखोगे ये इसको ट्वेंटी वन कर देगा, क्योंकि ये पॉइंट फाइव पे था तो जस्ट ऊपर वाले पे कर देगा। ऐसे ही math.floor फंक्शन है जो जस्ट नीचे वाला नंबर या इंटीजर आपको देता है, तो ये जैसे ट्वेंटी आपको देगा। ऐसे ही सील फंक्शन है, सीलिंग फंक्शन, वो आपको जस्ट ऊपर वाला नंबर देगा जो कि ट्वेंटी वन है। ऐसे ही math.abs absolute function है, वो माइनस वैल्यूज में ज़्यादा इफेक्टिव होगा। आ, मैं एक और वैल्यू जनरेट करता हूँ, जैसे लिमिट इज माइनस वन, तो यहाँ लिमिट अगर मैं पुट करूँगा तो इसको एब्सोल्यूट वैल्यू में वन ही दिखाएगा, इसका मैग्नीट्यूड ही दिखाएगा। और math.random एक और इंपॉर्टेंट फंक्शन है जो हम यूज करेंगे। तो ये रैंडम फंक्शन आपको एक नंबर देता है जीरो से वन तक, जिसमें वन इंक्लूडेड नहीं है। तो एक इससे क्या है, आप किसी भी तरह का रैंडम डिजिट बना सकते हो। जैसे आप पासवर्ड आते हैं, आपके पास ओटीपी आता है, वो भी आप जनरेट कर सकते हो। तो इसके लिए क्या ट्रिक है, लाइक कैसे आप रैंडम नंबर एक से बड़ा बनाओगे? तो math.random हम लेंगे और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे एक बड़े नंबर से, जैसे हंड्रेड से। तो अब आपकी रेंज जीरो से हंड्रेड हो गई है। तो आप कंसोल लॉग में आप जब आर प्रिंट करोगे तो आपको हंड्रेड तक कोई भी नंबर यहाँ पे मिल सकता है। नाउ क्योंकि ये पूरा नंबर नहीं है, आपको एक डेसिमल नहीं चाहिए, तो आप इसको राउंड ऑफ भी कर सकते हो। तो इस तरह से आप वन से हंड्रेड तक रैंडम कुछ नंबर बना सकते हो। फ्लोर लेना ज़्यादा बेटर रहेगा, ताकि अगर आप हंड्रेड इंक्लूड नहीं करना चाहते तो फ्लोर फंक्शन आप दे सकते हो। math ऑब्जेक्ट में इसके अंदर मैक्स और मिन इस तरह के मेथड्स भी होते हैं, तो इसमें आप कितनी भी वैल्यूज दे सकते हैं। तो आप कॉमा सेपरेटेड कुछ नंबर्स दे रहे हैं तो इसमें जो भी मैक्स वैल्यू होगी वो आपको रिटर्न हो जाएगी। तो मैं जैसे यहाँ पे मैक्स लिख रहा हूँ, एक आउटपुट वेरिएबल, और इसको अगर हम प्रिंट करके देखेंगे तो यहाँ जो मैक्स वैल्यू है जैसे सिक्स, वो प्रिंट हो जाएगी। उसको चेंज करके देख सकते हो आप दूसरी कोई वैल्यू के लिए भी। सपोज आपके पास एक एरे है और उस एरे में एक सीक्वेंस ऑफ बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उसमें से भी आप मैक्स निकाल सकते हो। यहाँ पे इसकी जगह वैल्यूज अगर आप डायरेक्टली पुट कर दोगे तो एरर देगा, क्योंकि ये एरे एक्सेप्ट नहीं कर रहा है। तो इसका क्या सोल्यूशन है, हम ES 6 में बाद में देखेंगे। यहाँ पे आप स्प्रेड ऑपरेटर्स यूज कर सकते हो, तो यहाँ पे डायरेक्टली भी आप मैक्स यूज कर पाओगे किसी एरे पे भी। बट अभी के लिए हम इसको ऐसे ही यहाँ छोड़ देते हैं और डायरेक्टली आप इस वैल्यू को पेस्ट करके यहाँ पे इसको रन करोगे। ऐसे ही मिन, इसका मिन आपको बता देगा, जैसे इसका मिन वन है तो मिनिमम जो भी वैल्यू है वो आपको ये रिटर्न कर देगा। तो इस चैनल पे हम देखते हैं इंटरेस्टिंग कोड कॉन्सेप्ट्स और उनके एग्जाम्पल कोड्स। अगर आप और ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।